Pregnancy के दौरान महिलाओं के शरीर में बहुत तरह के बदलाव होते हैं, ठीक है। ऐसे ही कुछ बदलाव में से एक बदलाव है जो हर महिला के शरीर में pregnancy के दौरान दिखाई देता है, वो है Stretch marks. जी हाँ, Stretch marks या फिर खिंचाव के निशान जो कि pregnancy के दौरान महिलाओं के शरीर में होना एक आम बात है। तो चलिए जानते हैं कि क्या हम Stretch marks को कम कर सकते हैं, हटा सकते हैं, ये होते क्या हैं और क्यों होते हैं और इन्हें कैसे कम किया जा सकता है, ठीक है। तो फिर चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ठीक है। तो देखिए, नॉर्मली जब भी कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसका वेट गेन होता है, ठीक है। पर जो स्टार्टिंग के तिमाही होता है, जो फर्स्ट के तीन महीने होते हैं, उसमें नॉर्मली जो महिलाओं का वेट होता है उतना नहीं बढ़ता है। बट सेकेंड ट्राइमेस्टर के साथ शुरू होते ही महिलाओं का वेट बढ़ना शुरू हो जाता है और साथ ही साथ बेबी की ग्रोथ भी बढ़ती रहती है, जिसकी वजह से जो महिलाओं का शरीर की जो त्वचा होती, स्किन होती है, उस पर खिंचाव पड़ता है, ठीक है। और जो हमारी स्किन के नीचे, त्वचा के नीचे इलास्टिक फाइबर होते हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं, खिंचाव की वजह से, हमारा वेट बढ़ने की वजह से क्या होता है, फट जाते हैं, ठीक है। और जो हमारी ऊपरी स्किन होती है वो बहुत ज़्यादा पतली हो जाती है और हमारे शरीर में थोड़े हल्के पिंकिश लाइन दिखने लगती हैं, ठीक है, जिन्हें हम कहते हैं Stretch marks, ठीक है। पर आपने नोटिस किया होगा कि कई महिलाओं में ये जो निशान होते हैं वो बहुत ज़्यादा गहरे रंग के होते हैं, गाढ़े रंग के होते हैं, भूरे हो जाते हैं कई महिलाओं में, और कुछ महिलाओं में बहुत ही हल्के होते हैं या कुछ महिलाओं में ना के बराबर होते हैं। अब ऐसा क्यों होता है, चलिए जानते हैं। देख देखिए, तो Stretch marks पड़ने का जो मेन कारण होता है वो तो आपको पता है कि हमारा जो वेट बढ़ता है, बेबी की ग्रोथ होती है, तो हमारे पेट में टमी एरिया पे खिंचाव पड़ता है, जिसकी वजह से ये निशान पड़ जाते हैं, ठीक है। बट इसके और भी कुछ कारण हैं जिसकी वजह से ये निशान गहरे हो जाते हैं, ज़्यादा हो जाते हैं कुछ कुछ महिलाओं में। तो उनमें से कारण क्या है कुछ देखिए, कुछ महिलाओं में ये जो गहरे गाढ़े रंग के होने के कारण होता है जेनेटिक। जी हाँ, जेनेटिक का मतलब है अगर आपकी फैमिली में ब्लड रिलेशन में किसी को Stretch marks बहुत ज़्यादा रहे हों, जैसे कि आपकी माँ या आपकी सिस्टर्स को, तो इस वजह से भी आपके जो Stretch marks हैं वो काफ़ी गहरे रंग के हो सकते हैं। आपको Stretch marks होने की संभावना, पॉसिबिलिटी होती है, ठीक है। इसके अलावा हमारे शरीर में pregnancy के टाइम पे बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस भी होते हैं, जिनकी वजह से ये जो खिंचाव के निशान हैं वो हमारे शरीर में पड़ जाते हैं। और एक कारण ये है, देखिए हमारी बॉडी में जो नमी की मात्रा, अगर जो मॉइस्चर है वो बहुत ज़्यादा कम है, उसकी वजह से भी Stretch marks काफ़ी हो जाते हैं बहुत सारी महिलाओं में।
अगर आपकी बॉडी जो आपका शरीर है बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेटेड रहता है, हाइड्रेशन नहीं रहता उसमें अच्छे तरीके से, ठीक है, आपकी बॉडी बहुत अच्छी से हाइड्रेट नहीं रहती है, इस वजह से भी जो खिंचाव के निशान हैं कई महिलाओं में बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, बहुत ही गाढ़े रंग के हो जाते हैं, ठीक है। और कई महिलाओं में जो खिंचाव के निशान पड़ने का कारण ये भी होता है कि अगर आप pregnancy से पहले ही बहुत ज़्यादा ओवरवेट है, आपका जो वज़न है वो बहुत ज़्यादा है pregnancy से पहले ही, ठीक है, और आप किसी भी तरह की कोई भी एक्सरसाइज या वर्कआउट नहीं करती हैं, तो जो आपके शरीर की इलास्टिसिटी होती है वो बहुत ही कम होती है, इसलिए आपके शरीर में बहुत जल्दी खिंचाव के निशान पड़ जाते हैं और काफ़ी गहरे हो जाते हैं, ठीक है। ये वो कारण है बेसिकली जिनकी वजह से हमारे शरीर में pregnancy के टाइम पे खिंचाव के निशान पड़ जाते हैं या Stretch marks पड़ जाते हैं, ठीक है। तो ये तो बात हुई कि Stretch marks या फिर खिंचाव के निशान पड़ते क्यों हैं, ठीक है। तो आइए अब जानते हैं कि हम इसे कैसे कम कर सकते हैं, कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें सबसे पहली बात जो आपको करनी है कि आपको अपनी बॉडी को बहुत ही अच्छे तरीके से हाइड्रेट रखना है, ठीक है। इसके लिए आप क्या कर सकती हैं, इसके लिए आपको अपनी डेली डाइट में एटलीस्ट दो से तीन लीटर पानी पीना ही पीना है, ठीक है। आप अपनी जो डेली डाइट है उसमें लिक्विड का इंटेक बढ़ा दीजिए, ठीक है। यहाँ पे मैं दो से तीन लीटर लिक्विड का मतलब ये नहीं कि आप सिर्फ पानी ही पानी, आप लिक्विड के फॉर्म में और भी जो चीज़ें रहती हैं पानी के प्लेस पे वो भी इस्तेमाल कर सकती हैं, जैसे कि नारियल पानी है, ठीक है, फ्रेश फ्रूट्स के जो जूस है, सूप है, ठीक है, दही है, छाछ है, दूध है, आप इन सबको भी अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें, क्योंकि ये भी एक लिक्विड का फॉर्म है जो कि आपकी बॉडी को हाइड्रेट रखता है। आपकी बॉडी का हाइड्रेशन जो है वो नमी जो है उसको मेंटेन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, ठीक है, ठीक है। तो अब यहाँ पे बात आती जैसे आपको दो से तीन लीटर पानी पीना ही पीना है, लिक्विड लेना ही लेना है, तो आप इसे ऐसा नहीं कि आप एक साथ ही सारा पानी पी लें, एक साथ ही सारा लिक्विड ले लें। आप पूरे दिन भर में थोड़ी थोड़ी देर में एक से डेढ़ डेढ़ घंटे के गैप में पानी पी सकती हैं, कोकोनट वाटर या कोई भी लिक्विड फॉर्म ले सकती ले सकती हैं, ठीक है, जिससे आपकी बॉडी में नमी बरकरार रहेगी, आपकी बॉडी बहुत ही अच्छे तरीके से हाइड्रेट रहेगी, आपकी बॉडी का हाइड्रेशन मेंटेन रहेगा और जो आपके जो Stretch marks हैं वो बहुत ही कम पड़ेंगे, कम से कम होंगे और आप उन्हें कंट्रोल कर सकती हैं, ठीक है। ये तो बात एक बात ये हो गई। Pregnancy में Stretch marks या फिर खिंचाव के निशान पड़ने का एक और कारण होता है आपका वेट। अब आप कहेंगी वेट, pregnancy में तो वेट बढ़ता ही है। जी हाँ, pregnancy में वेट बढ़ता ही है और pregnancy में 12 से 13 या 14 केजी वेट बढ़ना नॉर्मल बात है, बट अगर आपका ये वज़न अचानक बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है, तो इसकी वजह से जो हमारी जो बॉडी है उसमें बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ जाता है, वो अचानक से बहुत ज़्यादा खिंचाव महसूस करती है, जिसकी वजह से जो हमारे खिंचाव के निशान हैं, stretch marks है, वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको कोशिश करनी है कि आपको जो वेट है, वज़न है, वो हर ट्राइमेस्टर के अकॉर्डिंग धीरे धीरे बढ़े, ठीक है। ये नहीं कि एक साथ इकट्ठा अचानक बहुत सारा वेट बढ़ जाए। जैसे फर्स्ट ट्राइमेस्टर ट्राइमेस्टर में नॉर्मल वैसे बहुत ज़्यादा वेट नहीं बढ़ता, एक से या दो के जी, तो वैसे ही सेकेंड ट्राइमेस्टर में चार से पाँच के जी या दो से तीन के जी ऐसे वेट बढ़े, ठीक है। फिर उसके बाद जो थर्ड ट्राइमेस्टर आता है उसमें चार से पाँच के जी या पाँच से छः के जी वेट बढ़े। अगर ऐसे स्टेप टू स्टेप यानी स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे अगर आपका वेट बढ़ेगा तो जो स्किन है उसमें बहुत ज़्यादा ज़ोर भी नहीं पड़ेगा और इसकी वजह से आपकी जो त्वचा है, स्किन है, उसमें बहुत ज़्यादा खिंचाव नहीं होगा और आपके जो stretch marks है वो बहुत ज़्यादा नहीं पड़ेंगे, बहुत गहरे रंग के नहीं पड़ेंगे, ठीक है। तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना होगा, ठीक है। जो एक और चीज़ आती है, जैसे कि मार्केट में बहुत सारे बहुत महंगे अलग-अलग टाइप के मॉइस्चराइजर्स, क्रीम, ऑयल मिलते हैं, जो कि कहते हैं कि इनका उपयोग करने से या इनको लगाने से जो हमारे खिंचाव के निशान हैं वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएंगे। तो देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसी कोई भी दवा या क्रीम नहीं है जिस जो आपके पूरे हंड्रेड परसेंट जो आपके खिंचाव के निशान हैं या तनाव है, जो भी stretch marks हैं, उनको पूरी तरीके से ख़त्म कर दे या फिर खिंचाव के निशान पड़े ही नहीं। बट हम stretch marks को कम ज़रूर कर सकते हैं, उन्हें ज़्यादा होने से और ज़्यादा गहरे होने से ज़रूर रोक सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको क्या करना है, आपकी जो स्किन है उसमें नमी बरकरार रखना है। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं कोई भी तेल, ठीक है, कोई भी जेल जिसमें विटामिन ई और एलोवेरा जेल हो, ठीक है, कोई भी अच्छा मॉइस्चराइज़र आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बट आपको इसको इस्तेमाल करते समय भी कुछ बातों का ध्यान रखना है। जैसे आप मोस्टली क्या करें, जब आप नहा कर आती हैं तब इसका उपयोग करें, ठीक है। इससे क्या होता है, हमारी जो बॉडी होती है ऑलरेडी थोड़ा नमी होती है, उसमें गीली होती है, ठीक है। तो इसका यूज़ जब हम लोग नहाने के बाद करेंगे तो उसका इफ़ेक्ट ज़्यादा पड़ेगा, असर ज़्यादा पड़ेगा। इसके साथ ही आपको ये याद रखना है कि जब भी आप अपनी बॉडी में कोई भी मॉइस्चराइज़र या तेल अप्लाई करें तो एक अच्छा अमाउंट ले उनका और दिन में दो से तीन बार इसको अप्लाई करें, क्योंकि उस समय हमारी बॉडी को बहुत ज़्यादा मॉइस्चर की आवश्यकता होती है pregnancy में। तो जब आप दो से तीन बार अच्छे अमाउंट में मॉइस्चराइज़र ऑयल या जेल का इस्तेमाल करेंगी तो ये ज़्यादा इफ़ेक्टिव पड़ेगी और ज़्यादा असर करेगी, ठीक है।
एक और चीज़ आपको जो ध्यान रखनी है pregnancy में अपनी अपनी डाइट। जी हाँ, आपकी डाइट का भी आपके जो stretch marks हैं उन पे असर पड़ता है। अगर आपकी डाइट अच्छी होगी, न्यूट्रिशन से भरी होगी, तो आपके जो खिंचाव के निशान हैं वो भी कम पड़ेंगे, क्योंकि उसका हमारी जो त्वचा है इन सब का काफ़ी असर पड़ता है, ठीक है। तो आप इसमें हरी से हरी सब्जियां जैसे पालक इस्तेमाल कर सकती हैं, ड्राई फ्रूट्स इस्तेमाल कर सकती हैं, जो कि आपके जो खिंचाव के निशान हैं, ठीक है, उनको कम करने में हेल्प करता है, ठीक है। तो I hope कि आपको आज की जानकारी अच्छी लगी होगी। तो आपको ध्यान, एक और बात है जो आपको ध्यान में रखनी है कि ये सारे उपा उपायों का जो उपयोग है, जो भी मैंने टिप्स आपको बताए, इनका इस्तेमाल आप stretch marks पड़ने से ही शुरू कर दें। मतलब जैसे आपको पता चला कि आप प्रेग्नेंट हैं, तभी से आप इन सारे टिप्स को फॉलो करें, तब इनका इफ़ेक्ट जो होगा, जो असर होगा, वो आपके शरीर में ज़्यादा दिखाई देगा, ठीक है। बोलते हैं ना, प्रॉब्लम को शुरू होने से पहले अगर हम उसका इलाज शुरू कर दें तो वो ज़्यादा असर करता है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि अपने stretch marks पड़ने से पहले, शुरू होने से पहले आप इस इन टिप्स को फॉलो करना शुरू कर दें। लिक्विड अच्छी मात्रा में, अच्छी डाइट लें, आप एक आइडियल वेट मेंटेन करें, ठीक है, न्यूट्रिशन से भरपूर डाइट लें, ठीक है। तो अगर आप इन सब बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके जो खिंचाव के निशान हैं उनमें बहुत कमी होगी, वो बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ेंगे, ठीक है, और गहरे भी नहीं होंगे और बाद में इन्हें कम करने में भी आसानी होगी। तो I hope कि आपको आज सब की जानकारी अच्छी लगी होगी। तो फिर मिलते हैं अगले व्लॉग में। उसके साथ ही आप सभी को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक अपना ध्यान रखिए।